Good afternoon, everyone. Welcome you all. This is Ajay and I'm a founder of Ajay Blog Lover Channels. आज हम NATURAL GAS के बारे में वीडियो बनाने वाले हैं क्योंकि मेरे सब्सक्राइबर की डिमांड है NATURAL GAS, crude oil पे भी comment में NATURAL GAS का <laughs> लिख रहे हैं। तो अभी अभी मैंने दोस्तों क्रूड ऑयल का वीडियो बनाया। अगर आपको जानना है क्रूड ऑयल के बारे में तो आप ये वीडियो देख सकते हैं। तो जल्दी से बात कर लेते हैं NATURAL GAS के बारे में दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं ऑफिस से अपना टाइम निकाल के यहाँ आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। एक वीडियो बनाने में कितना नॉलेज और कितनी मेहनत करनी पड़ती है शायद आपको अंदाज़ा नहीं है, राइट। तो इस एफर्ट को अगर रेस्पेक्ट देनी है तो प्लीज़ लाइक बटन दबा दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। ऐसा नहीं कि वीडियो आपको पसंद आ जाए बिना लाइक किए बिना सब्सक्राइब किए आप निकल जाए। चैनल को सब्सक्राइब जरूर किए, सब्सक्राइब दबाने के बाद बेल आइकन दबा के सेलेक्ट ऑल करना ना भूलें, क्योंकि अगर वो आपने मिस कर दिया तो आपको फिर से मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगा आपको नोटिफिकेशन आएगा ही नहीं, ठीक है ना। तो जल्दी से बात करते हैं NATURAL GAS के बारे में दोस्तों। तो हालांकि NATURAL GAS में मैंने कल टारगेट दिए थे दोस्तों आपको, ठीक है ना। होपफुली आपके वो सारे टारगेट क्लिक हो गए, हमको प्रॉफिट मिला था। मैंने कल वीडियो बनाया था NATURAL GAS के बारे में, अगर आपको वीडियो जान के जानना है तो ये देखिए, ये मैंने वीडियो बजाया था NATURAL GAS का, ठीक है ना। तो NATURAL GAS में मैंने हमने शॉर्ट किया था, ठीक है ना, और 365 का, 765 का टारगेट रखा था और हमारा क्लिक हो गया था, तो हमने अच्छा खासा प्रॉफिट वहाँ कमाया था दोस्तों, राइट, ठीक है ना। तो अब आज के बारे में बात कर लेते हैं, आज कैसे प्रॉफिट कमाना है। तो देखिए आज के लेवल्स हम फटाफट बात कर लेते हैं। सबसे पहले न्यूज़ की। तो दोस्तों ये वीडियो शुरू से लेकर आखिर तक देखना दोस्तों, नहीं तो आपको समझ नहीं आएगा मैं कहाँ, क्योंकि मैं इंस्टेंटली बनाता हूँ वीडियोस, मेरा कोई फिक्स नहीं होता है कि मैं पहले से शूट करके रख रहा हूँ, नहीं, मैं स्पॉन्टेनियसली बनाता हूँ, आपके सामने ही चार्ट का एनालिसिस करूंगा, ठीक है ना। तो जो न्यूज़ है ये दोस्तों, न्यूज़ वही है दोस्तों, वो कोई घूम फिर के वही वही न्यूज़ आ रही है। देखिए ये न्यूज़ क्या है, German chancellor Olaf Scholz in Canada to diversify energy supply, right. Canada में जाके बेसिकली हो क्या रहा है, पंगा तो ले लिया इन्होंने रशिया से, अब ले बेचारे इधर उधर घूम रहे, कभी जर्मन, कभी बोलते कोयले से हम NATURAL GAS का अल्टरनेटिव निकालेंगे, कभी क्या कभी क्या, ठीक है ना। तो उसकी वजह से, और जो अपनी जो डील है जो इसमें ईरान और यूनान में होनी, यूरोप में होनी थी, राइट, न्यूक्लियर डील की, जो NATURAL GAS से काफ़ी रिलेटेड है, ठीक है ना, लेकिन वो हो नहीं पा रही टाइम टू टाइम, राइट, ठीक है ना। तो और यूरो कमज़ोर होता जा रहा है इसकी वजह से, राइट। यूरो कमज़ोर हो जाने की वजह से क्या है कि NATURAL GAS की इनकी डिमांड इसलिए बढ़ रही है क्योंकि कोयला कितना चलाएंगे। अब NATURAL GAS को खरीदने के लिए अगर थोड़ी बहुत भी NATURAL GAS अगर ये रशिया से खरीदे, ठीक है ना, अभी जैसे कि ये न्यूज़ आई थी रशिया ने 3 दिन के लिए बंद कर दिया है NATURAL GAS का <laughs> डब्बा यूरोप के लिए, राइट, ठीक है ना। तो डब्बा जाता नहीं NATURAL GAS को, तो मेस बंद कर दी है रशिया ने यूरोप के लिए NATURAL GAS वाला डब्बा, ठीक है ना। तो अब क्या हो रहा है, 3 दिन में क्या करें, 3 दिन झेल नहीं पा रहे हैं, और ऊपर से इनका यूरो गिर रहा है। यूरो गिरने का मतलब समझते हैं दोस्तों, किसी भी इंडियन, किसी भी कंट्री की इकोनॉमी, पता है आज जो यूएस है वो आज इस लेवल पे क्यों है, क्योंकि उसकी करेंसी देखिए आप, डॉलर का एक रुतबा है ग्लोबल कंट्री में। आज हर कोई चीज़, हर कोई ट्रेड होता है वो डॉलर में होता है, राइट।
इसीलिए अगर किसी की करेंसी स्ट्रांग है तो उस कंट्री को ग्लोबल पावर बनाने से कोई नहीं रोक सकता। इसीलिए तो चाइना इतना ज़्यादा काम कर रहा है अपनी करेंसी पे, युआन पे, और वो काफ़ी सक्सेस भी रहा है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इंडिया नहीं कर पा रहा है, ठीक है ना, फॉर सम रीजंस 80, 80 तक चला गया। तो चलिए दोस्तों टॉपिक पे आते हैं, जल्दी से बात करते हैं NATURAL GAS के क्या टारगेट्स आएंगे, ठीक है ना। फटाफट NATURAL GAS का चार्ट देख लेते हैं। जैसा कि आप सबको पता है, मेरे प्रीमियम सब्सक्राइबर, मेरे एग्जिस्टिंग सब्सक्राइबर, प्रीमियम सब्सक्राइबर दोस्तों जो मेरी चैनल के मार्केटिंग करते हैं, अगर वो करते हैं तो मैं उनको एक्स्ट्रा असिस्टेंस देता हूँ टाइम टू टाइम, राइट। तो अगर आपको करना है तो टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। तो जल्दी से मैं बता देता हूँ कि, अ, इसके टारगेट्स क्या रहने वाले हैं। तो सबसे पहले वन डे का चार्ट देख लेते हैं। तो वन डे का chart, okay one minute, let me refresh this one. Okay so दोस्तों जो NATURAL GAS का है, मैंने आपको पहले भी बोला है, काफ़ी सारे वीडियोस में मैंने बोला है कि ये आपको ऊपर ही दिखने वाला है इन कमिंग फ्यूचर। जैसे मैं क्रूड ऑयल के बारे में बोलता रहता हूँ कि नीचे ही जाने वाला है लॉन्ग टर्म में, शॉर्ट टर्म में, राइट। इसी तरीके से NATURAL GAS भी आपको नीचे ही जाता, ए, सॉरी ऊपर ही जाता दिखने को मिलेगा, राइट। तो अब बात कर लेते हैं कि लेकिन हमको शॉर्ट टर्म नहीं, अभी तो हम एक दो दिन के लिए टारगेट देख रहे हैं, आज के लिए, कल के लिए, राइट, ठीक ना। तो चलिए बात कर लेते हैं वन वीक पे। वन डे का चार्ट क्या कह रहा है? हमेशा NATURAL GAS का जो चार्ट होता है बड़ा अजीबोगरीब होता है, लेकिन मुझे पता है कि मुझे मेरे लेवल्स कैसे निकालने हैं, राइट। तो देखिए ये हो रहा है, ठीक है ना। तो मेरे हिसाब से ओके let me, तो दोस्तों थोड़ा सा टाइम लग सकता है, प्लीज़ दीजिए, मैं स्पॉन्टेनियसली आपके सामने चार्ट देख रहा हूँ, right. Okay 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 okay, got it. So one week, okay, Fibonacci series बहुत इंपॉर्टेंट होती है दोस्तों, ध्यान रखना, राइट। वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है फिबोनाची सीरीज। मैं बिना कैंडल स्टिक, बिना किसी ड्राइंग के ही मुझे फिबोनाची के सारे पैटर्न्स मिल जाते हैं, मेरे इतना नॉलेज है मुझे, राइट। तो आज उसके बारे में बात नहीं करेंगे, राइट। तो वन मंथ का चार्ट देख लेते हैं हम, वन वीक का chart looks expensive, three month का चार्ट, ओके। सो दोस्तों यहाँ से मुझे फिर से एक, uh, little bit, uh, what I say like consolidation phase लग रहा है। अगर आप वन मंथ का देखें तो मुझे लग रहा है सिक्स, थ्री मंथ का देखें तो सिक्स मंथ का देखें तो कई, मैं क्या देखूं दोस्तों इसमें, आप मुझे बताइए, ठीक है ना। ये इतना <laughs> ऊपर जा रहा है कि इसको देखने का, अच्छा चलिए ठीक है, एक लेवल आ चुका है मेरे पास, ठीक है ना दोस्तों। यहाँ से आपको शॉर्ट नहीं करना है फर्स्ट ऑफ ऑल, ठीक है ना। शॉर्ट अभी नहीं करना है इस करंट प्राइस पे। अगर ये प्राइस, अगर ये प्राइस, ये लेवल देख लीजिए आप, ये वाला नहीं, एक मिनट, फिबोनाची सीरीज में कौन सा लेवल आएगा, वो ये वाला आएगा, नहीं ये वाला नहीं, ठीक है, सेवन एटी थ्री। ओके दोस्तों, तो अगर ये दोस्तों सेवन एटी फोर को ब्रीच करता है आज, ठीक है ना, मैं वापस से बोल रहा हूँ, अभी बोल रहा हूँ, अगर ये सेवन एटी फोर को ब्रीच करता है, 784 को ब्रीच करता है, ऑन, uh, 784 के अगर ब्रीच करता है, नीचे जाता है, तो मुझे लग रहा है कि इसके टारगेट 775 वापस से रह सकते हैं। 775 से लेके 778 के बीच में आपको 1% का प्रॉफिट मिल जाएगा। तो अगर ये 784 के नीचे जाता है then you can do shorting, और उसका एसएल बहुत मिनिमल रहेगा दोस्तों, बहुत मिनिमल रहेगा। वापस से 784 को अगर मैं बोल के आपको टारगेट्स दे रहा हूँ, अगर 776 के, तो आपको प्रॉफिट कितना हो रहा है, अ, सात, अ, ऑलमोस्ट 8 पॉइंट का आपको फायदा हो रहा है, और आपके जो एसएल रहेगा वो एसएल वापस से 790 का ही रहेगा। तो एसएल जो हमारा जो रिस्क है वो 6 पॉइंट का है और जो रिवार्ड है वो 8 पॉइंट का रहेगा। मैं वापस से समराइज कर देता हूँ आपको तरीके से, ध्यान से सुनना दोस्तों, मैं इसमें काफ़ी सारी चीज़ें इन्वॉल्व करने वाला हूँ। अगर ये 784 के नीचे जाता है तो टारगेट रहेंगे 776 के, लेकिन अगर ये 784 को ब्रीच नहीं करता, ऊपर जाता है, तो आपको वेट एंड वॉच की, अ, पॉलिसी अपनानी है, ठीक है ना, और कुछ नहीं करना है क्योंकि ये ऊपर और ऊपर जा सकता है, राइट, ठीक है ना। तो आपका एसएल 784 के नीचे जाने के बाद अगर आप उसको शॉर्ट करते हैं तो आपका एसएल रहेगा 790 का और टारगेट्स रहेंगे 784 के, ठीक है ना। शॉर्ट टर्म में दोस्तों मैं बता देता हूँ कि दोस्तों ये ऊपर ही जाने वाला है NATURAL GAS में, क्योंकि बहुत क्वाइट एक रीज़न है, शायद आपने मेरे ये वीडियो नहीं देखे हैं, जो जो भी नए नए चैनल आए हैं, जो नए व्यूअर्स हैं, मेरे नए सब्सक्राइबर्स, शायद उन्होंने देखा नहीं होगा NATURAL GAS में मैंने इतने वीडियोस बनाए और हर एक वीडियोस में मैंने एक चीज़ बोली है दोस्तों, राइट, कि NATURAL GAS में क्या होता है, NATURAL GAS में अभी प्रॉब्लम है यूरोप में सबसे बड़ी, ठीक है ना, क्योंकि ये यूएस तो क्या चालबाज है, वो अपना काम निकालना जानता है, फंसा देता है यूरोप कंट्रीज़ को और पूरे दुनिया को, राइट, उसका काम धंधा यही है, है ना। तो क्या किया है, आ, यूरोप में जो, आ, विंटर सीजन आ रहा है उसकी वजह से NATURAL GAS की बड़ी दिक्कत हो रही है। कहने को तो बोल देता कि मैं कोयला जला दूँगा, अभी कोयले वाली न्यूज़ आई थी ना, जैसे वो कोल यूज़ कर रहे हैं, इंडिया में हम पेट, पेटकोक यूज़ करेंगे। पेटकोक क्या होता है मैं उसके बारे में बताऊंगा, ठीक है ना, उसका क्या NATURAL GAS पे इंपैक्ट पड़ेगा, राइट। तो कोल तो कितना कोयल यूज़ करेंगे भाई, इतना सारा कोयला कहाँ से लाएंगे वो, हैं? वहाँ पे क्या, वहाँ पे इतनी बर्फ गिरती है कि लकड़ियाँ तो वैसे बचती नहीं। I was in Europe, I know that how effectively they use natural gas. अब बसों में, स्कूल बस, कोई सी बस हो, उसमें वो हीटर्स के वो पूरे राउंड में लगा रखे हैं, वो NATURAL GAS से होता है, राइट। इवन कभी-कभी इलेक्ट्रिक सप्लाई NATURAL GAS से आती है। अगर आपको पता है कि NATURAL GAS का कहाँ कहाँ यूज़ होता है तो मेरे वीडियो देखिए, मैंने उसमें काफ़ी सारे NATURAL GAS के वीडियोस में मैंने बताया है कि NATURAL GAS का कहाँ यूज़ होता है, कैसे इंपैक्ट होता है, राइट। तो NATURAL GAS का बहुत ज़्यादा होटल्स, बसेस, ट्रेन, यूरोप में हर जगह अगले 4 महीने तक NATURAL GAS चाहिए उनको और डिमांड में रहेगी रहेगी। बात आती है इंडिया और चाइना की। चाइना में फाइनेंशियल क्राइसिस चल रहा है, राइट। क्राइसिस चलने का मतलब ये नहीं होता है कि लोग बिजली देना बंद कर जाएंगे, ठीक है ना। आप बोलते हैं ना कि इकोनॉमिक का सर आपने तो फंडा बताया है कि, अ, रिसेशन में कंज्यूमर कम हो जाते हैं तो ये भी तो गिरना चाहिए। बात यह है कि कुछ बेसिक चीज़ें होती है जो कोई कम नहीं करता। आप चाय पीना छोड़ देते हैं क्या रिसेशन में?
ठीक है, कॉफ़ी पीना छोड़ देते हैं, चाय में नहीं पीते ना, वो हमेशा पीते रहेंगे, राइट। उसी तरीके से इलेक्ट्रिक सप्लाईज की ज़रूरत होती है और सब यूज़ करेंगे, तो उसके लिए NATURAL GAS का कंजप्शन ज़्यादा होगा। इलेक्ट्रिक में भी NATURAL GAS का यूज़ होता है दोस्तों, ठीक है ना। तो वो सप्लाई डिमांड रहेगी NATURAL GAS की, right. When it comes to India, ये जो यूरोप कोयला यूज़ करने लगा था उसकी वजह से इंडिया को है ना अब कहाँ से इंपोर्ट करे कोयला, तो उनको पेटकोक मंगाना पड़ रहा है ना वेनेजुएला से। पेटकोक सस्ते में आ रहा है लेकिन वो पॉल्यूशन करता है, ठीक है ना। तो NATURAL GAS की दोस्तों डिमांड रहने ही वाली, ये ऊपर ही जाने वाला है, ठीक है ना। आपको वेट एंड वॉच सबसे बेस्ट पॉलिसी है। कहाँ पे जहाँ पे भी एक ट-, कोई ट्रिगर होता है मैं आपको बताऊंगा NATURAL GAS के, ठीक है ना। मैं वैसे ऐसे वीडियोस बनाता रहूँगा NATURAL GAS के बारे में और बहुत सारे वीडियोस बना रहूँगा, पर अभी अब मेरे को लगता है कि आपको वेट एंड वॉच आपकी बेस्ट पॉलिसी रहेगी NATURAL GAS फ्यूचर्स में, राइट। अभी तक हमने NATURAL GAS में कल प्रॉफिट कमाया था, मैंने बुक कर दिया था। अगर आपने मेरा वीडियो नहीं देखा तो उसमें देखना, मैंने 774 पे शॉर्ट करने कहा था, 765 के टारगेट रहे थे, 760 तक गया था ये, तो मैं हमने अच्छा खासा प्रॉफिट बुक कर लिया था, मैंने कर लिया था। उसके बाद मैंने इसको देखा भी नहीं क्योंकि मुझे पता है, मैंने हर वीडियो में बोला ही ऊपर जाने वाला है। जब जब मौका मिले तभी आपको ट्रेड करना है, ज़बरदस्ती ट्रेड नहीं करना है। ज़बरदस्ती अगर आपको ट्रेड करके आपको अपने लॉसेस, अगर आपने कोई गलत कॉल ले रखी उसके लॉसेस रिकवर करने के लिए ज़बरदस्ती ट्रेड करेंगे तो और लॉसेस आ जाएंगे आपको, राइट। तो ये NATURAL GAS भागने वाला ही दोस्तों, कब आज नीचे आएगा कोई ज़रूरी नहीं दोस्तों, एक दिन लगता है नीचे आने में सब कुछ, राइट, 5-6% डाउन होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, लेकिन बहुत वॉलेटिलिटी रहती है, बहुत वॉलेटिलिटी रहती है इसमें। तो हाईली पेशेंस की ज़रूरत है दोस्तों आपको, बहुत ज़्यादा पेशेंस की। अगर कोई ये पेशेंस और रिस्क नहीं उठा सकता दोस्तों, तो मुझे लगता है कि उसको NATURAL GAS में फ़िलहाल के लिए ट्रेड नहीं करना चाहिए दोस्तों, ठीक है ना। तो दोस्तों मैं ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस और लाऊंगा crude oil and NATURAL GAS पे। अगर आपको निफ्टी पे भी चाहिए तो निफ्टी पे वीडियो बनाऊंगा, निफ्टी बैंक में, जिस पे भी आपको वीडियो चाहिए comment सेक्शन में लिखिए तो मैं उस पर डिफरेंट वीडियो बनाऊंगा। तो आज तक के लिए, आज के लिए सिर्फ इतना ही। हो सकता है कि मैं एक और वीडियो पोस्ट कर दूं NATURAL GAS में, अगर कोई न्यूज़ आए, क्रूड ऑयल में कोई ब्रेकिंग न्यूज़ आए तो, ठीक है ना। सो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही दोस्तों। ज़्यादा से ज़्यादा मैं दो डिस्क्लेमर देता हूँ which is really very important. First of all, whenever somebody give a disclaimer that this is my disclaimer is like, first of all I need to give my disclaimer, this is an educational channel, right? Whatever I'm giving is just my opinion, ठीक है ना। This is for educational purpose only. Your trades, your profit and your loss, you are the responsible. Okay, you have to do research before taking my opinion. Please do research. I recommend your research. Based on your research only you do trade, and your profit and losses is your accountability. I don't have anything to do with that. This is what I'm sharing is whatever knowledge I have to educate you guys and whatever I'm doing, right? So this is what the channel it is, right? Okay. The second thing is, in this disclaimer only, इसी disclaimer में लोग ये डाल देते हैं कि please consult to certified financial advisor. So disclaimer again guys, I forgot, I'm not a certified financial advisor, I'm not a certified SEBI advisor, okay? लेकिन वो लोग बोल देते हैं कि आप अगर आपको कुछ करना है, अगर आपको लेना है तो financial advisor से कंसल्ट करिए, राइट। बट मैं यहाँ पर्सनली दोस्तों आपको बोलता हूँ कि आपको क्यों करना है financial advisor. आप जानते हैं कि ना, जब स्टॉक मार्केट में काफ़ी सारी टिप लेने के बाद भी आपको कुछ नहीं मिलता, पैसा भी देते हैं, लॉस भी होता है, तो why not you just gain your knowledge.
रोज़ गूगल माता की पूजा करो, गूगल माता आपको बहुत कुछ देगी, बहुत नॉलेज देगी, ज्ञान देगी। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो, जितने दोस्तों को शेयर करोगे मैं इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाता रहूँगा आपके। फिर आप बोलेंगे कि मुझे पर्टिकुलर, अ, इस टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो मैं बनाऊंगा, अगर बहुत सारे लोग देख रहे हैं तो, राइट। तो मैं वीडियो बनाता रहूँगा, आप उससे नॉलेज लीजिए, आपको जिस पे नॉलेज चाहिए उसके वीडियो बनाऊंगा। गूगल पे सर्च करिए, यूट्यूब मेरा चैनल देखिए, और क्या चाहिए आपको, ठीक है ना। खुद research करिए, खुद समझिए, इन्वेस्ट करिए as a take, as a profession, कि ये एक प्रोफेशन है, इसमें आप अपना ज़्यादा टाइम दीजिए, प्रोफेशन की तरह समझिए। जैसे जॉब में आप करते हो सैलरी मिलती है, उसी तरीके से इसमें करिए तो आपको सैलरी से कई गुना ज़्यादा पैसा मिलेगा, right. With this call, this is Ajay and signing off for the day.